SSC CGL 2024 में अनेकों पदों पर वैकेंसी निकल कर आ चुकी है। आपको बता दें टोटल पदों की संख्या जो है सत्रह हज़ार सात सौ सत्ताईस पदों पर SSC CGL में वैकेंसी निकल कर आई है। आपको मैं इस वीडियो में पूरा कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं कि आप SSC CGL में किस तरह से फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं और कौन-कौन से बच्चे इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। या और आप इस वीडियो में शुरू से लास्ट तक बने रहिएगा ताकि आप लोग जब फॉर्म फिल करें तो किसी प्रकार की गलती आप लोगों से ना हो। इस वीडियो को आप लोग ध्यान से देखिएगा। चलिए दोस्तों, आप सबसे पहले हम लोग नोटिफिकेशन देख लेते हैं। नोटिफिकेशन में आप देख सकते हैं फॉर्म जो भरने का डेट है चौबीस छः दो हज़ार चौबीस। यहाँ पर कहने का है कि चौबीस जून से फॉर्म भराना स्टार्ट हो जाएगा और चौबीस जुलाई तक फॉर्म आपका भरा जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं लास्ट डेट जो है चौबीस जुलाई है और रात ग्यारह बजे तक। उसके बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पच्चीस सात दो हज़ार चौबीस तक जो है आप पेमेंट कर सकते हैं। एक दिन आपको पेमेंट करने के लिए एक्स्ट्रा दिया गया है। उसके बाद करेक्शन डेट जो है दस तारीख और ग्यारह तारीख, मतलब दस अगस्त और ग्यारह अगस्त आपका करेक्शन डेट रहने वाला है ये। और यहाँ पे आपका टायर वन का एग्ज़ाम जो है सितंबर और अक्टूबर में कंसीडर करवाया जाएगा। उसके बाद फिर टायर टू का एग्ज़ाम दो दिसंबर में लिया जाएगा। चलिए दोस्तों, SSC CGL 2024 का फॉर्म फिल करना स्टार्ट करते हैं। फॉर्म फिल करने सबसे पहले इंपॉर्टेंट जानकारी आपको दे दें, SSC CGL का फॉर्म जो है ग्रेजुएशन लेवल के बच्चे ही फिल कर सकते हैं, क्योंकि इसका सबसे पहले हम लोग SSC CGL 2024 का फॉर्म फिल करने के लिए इस वाले पोर्टल पर आ जाएंगे। इस पोर्टल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहां से डायरेक्ट यहां पर आ सकते हैं। अगर आप गूगल पर टाइप करके आना चाहते हैं तो आपको टाइप करना है S S C dot G O V dot in. आपको बता दें एसएससी ने नया साइट लॉन्च किया है, आपको नए वाले साइट पर आकर के फॉर्म को फिल करना है। और आपको बता दें SSC CGL 2024 का जो फॉर्म है ग्रेजुएशन लेवल के बच्चे ही फिल कर सकते हैं, जिन्होंने ग्रेजुएशन किसी भी सब्जेक्ट से ग्रेजुएशन को पास किया आप इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे अप्लाई here पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल एग्जामिनेशन। आप देख सकते हैं इस नाम में ही ग्रेजुएट छुपा हुआ है, सीजीएल का मतलब ही होता है ग्रेजुएट। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर अप्लाई पर क्लिक करेंगे। जैसे ही अप्लाई पर क्लिक करेंगे तो आपको बता दें कि यहाँ पर आपको कैंडिडेट में आपको रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है, फिर पासवर्ड डालना है, ये कैप्चा आपको यहाँ पर डालना है, फिर लॉगिन पर क्लिक करना है। एसएससी का कोई भी फॉर्म फिल करने के लिए आपको फर्स्ट टाइम रजिस्ट्रेशन करना पड़ता है, फर्स्ट टाइम ओटीआर करना पड़ता है आपको। फर्स्ट टाइम ओटीआर कैसे किया जाता है इसके ऊपर मैंने एक सेपरेट वीडियो बना दिया है, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप वहां पर से जाकर चेक कर सकते हैं किस तरह से रजिस्ट्रेशन किया जाता है। रजिस्ट्रेशन करने के बाद आपको रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड आपके ईमेल पर भेजा जाता है, वो रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड यहाँ पर आपको डालना है, कैप्चा डाल करके लॉगिन करना है। तो अगर आपने नहीं किया है तो आप यहाँ पर रजिस्टर now पर क्लिक करेंगे और आप यहाँ से रजिस्ट्रेशन करना चालू कर सकते हैं। आप देख सकते हैं ये आपका इस तरह से पोर्टल आने वाला है, पहले पर्सनल डिटेल, फिर पासवर्ड क्रिएशन, उसके बाद एडिशनल डिटेल्स, उसका डिक्लेरेशन, उसके बाद कंटिन्यू पर, मतलब इस तरह से आपका सारा प्रोसेस चलने वाला है। चार स्टेप में आपका रजिस्ट्रेशन क्लियर होने वाला है। तो चलिए दोस्तों हम बैक कर लेते हैं क्योंकि हमने यहाँ पर रजिस्ट्रेशन कर लिया है। यहाँ पर हम अपना आईडी और पासवर्ड देंगे, उसके बाद सारी प्रक्रिया स्टार्ट करेंगे।
आपको यहाँ पर आपका रजिस्ट्रेशन नंबर देखने के लिए मिलेगा और यहाँ पर आपकी जानकारी देखने के लिए मिलेगी। और फिर दोस्तों आपको क्या करना है, नीचे से नीचे आना, नीचे में लाइव एग्जामिनेशंस में आपको देखने के लिए मिलेगा कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल एग्जामिनेशन का फॉर्म यहाँ पे दोस्तों अप्लाई किया जाएगा। यहाँ पे डेट दिया हुआ है, एंड डेट दिया हुआ है और पेमेंट कब करना है, ये सारा कुछ यहाँ पे बताया गया। आपको अप्लाई पे क्लिक करना है। जैसे ही आप अप्लाई पे क्लिक करेंगे, कुछ यहाँ पे डिक्लेरेशन दिया हुआ है, फुल फिल फुल फॉर्म में आपको क्लिक करना है। आपको बता दें कि यहाँ पर पर्सनल डिटेल्स में आपसे यहाँ पर कुछ कुछ इन्फॉर्मेशन खोजा जाने वाला है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूँ दोस्तों, जब आप रजिस्ट्रेशन करते हैं ना तो उसी टाइम बहुत सारा जानकारी आपका यहाँ पे ले लिया जाता है। तो वो सारी जानकारी यहाँ पर पहले से दी हुई है पहले वाले ऑप्शन में, तो हम लोगों को नेक्स्ट करना है। जैसे ही हम लोग नेक्स्ट करेंगे उसके बाद फिर हम लोग सेव पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम लोगों के सामने आ जाता है एजुकेशन डिटेल्स, यहाँ पर हम लोगों को हायर एजुकेशन क्वालिफिकेशन डालना है कि मतलब आपका जो हायर क्वालिफिकेशन है वो आपको डालना है। तो हम आपको बता देना चाहते हैं SSC CGL का फॉर्म जो है ग्रेजुएशन जिन बच्चों ने कर रखा है उन्हीं का फील हो सकता है, तो इसलिए कम से कम आपका तो यहाँ पे डिग्री जो है ना ग्रेजुएशन तो होना ही चाहिए। तो ग्रेजुएशन आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं, या आपका मन है या आपने पोस्ट ग्रेजुएशन करके रखा है, पीएचडी करके रखा है, तो आप यहाँ पर ये सारा भी ऑप्शन डाल सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको फिर से मतलब डालना है ग्रेजुएशन। उसके बाद फिर नीचे फिर आपको यहाँ पर पूछा जा रहा है I Q status, तो आपको बताना है कि आप पास हो चुके हैं या फिर आप अपेयरिंग से फॉर्म को फिल कर रहे हैं। अगर आप अपेयरिंग हैं तो आप फिर भी फॉर्म को फिल कर सकते हैं, अगर आप पास हो चुके हैं तो आपको आप भी फॉर्म को फिल कर सकते हैं। तो आप यहाँ पर अगर पास हैं तो आप पास पर यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद फिर पासिंग ईयर आपको बताना है आपकी आपने किस साल पास किया था, आपका जो भी ईयर रहा होगा वो ईयर आपको यहाँ पर चूज़ करना है। फिर आपको बताना है कि आपका स्टेट जो है यूनिवर्सिटी इंस्टीट्यूट आपका मतलब कहाँ पर है, मत कहाँ का है, बिहार का, हम यहाँ पर बिहार चूज़ कर लेते हैं। आप भारत के किसी भी स्टेट से होंगे तो आप वहाँ पर वो फिल कर सकते हैं। आपको बताना है नेम ऑफ यूनिवर्सिटी, तो आपको बताना है कि आपने जो ग्रेजुएशन किया है किस यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन किया है, उस यूनिवर्सिटी का नाम आपको यहाँ पर फिल करना है। यहाँ पर आपको अपना रोल नंबर डालना है, फिर आपको यहाँ पे अपना परसेंटेज बताना है, या फिर जो कुछ कुछ बच्चे इंग्लिश मीडियम से आते हैं तो उनका यहाँ पे सी जी सी जी पी ए होता है, तो वो यहाँ पे अपना सी जी पी ए डालेंगे। उसके बाद फिर सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। जैसे आप सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं उसके बाद फिर आपको ओके करना है। ओके करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं एडिशनल इन्फॉर्मेशन पे आपको यहाँ पे जाना है। यहाँ पर आपको सिर्फ पूछा जा रहा है whether you are an ex serviceman our service arm forces, क्या आपने भी आर्म फोर्सेस में अपनी सेवा दी है, सेवा दी है तो यहाँ पे यस कीजिएगा। जैसे यस कीजिएगा आपको बताना पड़ेगा आपने कब ज्वाइन किया था और कब आपने डिस्चार्ज लिया। अगर आपने सेवा नहीं दी है तो यहाँ पर सिंपली आपको दोस्तों नो करना है। उसके बाद फिर आपको पूछा जाएगा वेदर सीकिंग एज रिलैक्सेशन, क्या आप एज रिलैक्सेशन के थ्रू फॉर्म को फिल कर रहे हैं। अगर आप एज रिलैक्सेशन के थ्रू फॉर्म को फिल कर रहे हैं तो यहाँ पर यस कीजिएगा, अगर नहीं कर रहे हैं तो सिंपली आपको यहाँ पर नो करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि आप अपना पर्सनल इन्फॉर्मेशन जो है किसी भी जॉब अपॉर्चुनिटी के लिए, बहुत सारी कंपनियां हैं जैसे कि कुछ भी होता है तो उन कंपनियों को साझा करना चाहते हैं करना चाहते हैं तो यस कीजिए, नहीं तो आप यहाँ पर नो कीजिए। नो करने के बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे सक्सेस होगा, उसके बाद फिर आपको दोस्तों ओके करना है। ओके करने के बाद एडिशनल इन्फॉर्मेशन टू का ऑप्शन यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। आपको यहाँ पे बोला जा रहा है प्रीफरेंस ऑफ एग्जामिनेशन सेंटर। यहाँ पे आपको तीन एग्जामिनेशन सेंटर चूज़ करने का ऑप्शन मिल रहा है, जो आपकी न, आपका नज़दीकी एग्जाम, एग्जामिनेशन सेंटर होगा, जहाँ पर जाना आपके लिए सहूलियत होगा, वो दोस्तों आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। देख सकते हैं हमने यहाँ पर सेलेक्ट कर, कर रहे हैं। आपको भी इसी तरह से दोस्तों यहाँ पे अपना नज़दीकी एग्जामिनेशन सेंटर आपको दोस्तों सेलेक्ट कर लेना है। आपके पास तो आपको यस करना है, यस कर देते हैं तो ये बहुत अच्छी बात है। अगर नहीं करते हैं तो कोई बात नहीं, आप और भी बहुत सारे पोस्ट के लिए एलिजिबल रहते हैं। ऐसी बात नहीं है कि अगर यहाँ पर यस नहीं करेंगे तो आपका पोस्ट ख़त्म हो जाएगा, नहीं, बहुत सारा पोस्ट है, आपको किसी भी पोस्ट पर मिलेगा। तो यहाँ पर also apply post of static statistical investigator grade two, यहाँ पे दोस्तों फिर आपको नोटिफिकेशन में देखना है। नोटिफिकेशन में आपको फिर यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा कि यहाँ पे बैचलर डिग्री, डिग्री आपको किसी भी सब्जेक्ट से कर किया हुआ होना चाहिए, स्टेटिक्स की पढ़ाई की हुई होनी चाहिए, और कम से कम दोस्तों आप यहाँ पर ग्रेजुएशन में जो है ना सिक्स सेमेस्टर का यहाँ पे आप स्टेटिक्स की, मतलब आप तीन साल के अंदर आपने स्टेटिक्स की पढ़ाई की हुई है सिक्स सेमेस्टर में, तो आपको दोस्तों ये वाला आप यहाँ पे ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं। अगर नहीं कर नहीं किए हैं आप तो कोई बात नहीं, यहाँ पर आप नो कर सकते हैं। बहुत सारा पोस्ट है, आप किसी दूसरे पोस्ट पर डाल दिए जाएंगे। सेंटर चूज़ कर लिया और ये सारी जानकारी आपको मैंने बता दी। उसके बाद फिर हम लोग यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे उसके बाद सक्सेस का ऑप्शन आता है, फिर ओके का ऑप्शन आता है, ओके करेंगे तो आप नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं। उसके बाद आपको यहाँ पर लाइव कैप्चर फोटो यहाँ पर आपको अपलोड करने के लिए बोला जा रहा है और नीचे में जो है ना आपको यहाँ पे अपलोड सिग्नेचर का ऑप्शन मिल रहा है। सिग्नेचर जो है आपका दस के बी से बीस के बी के बीच का होना चाहिए, जे पी जी फॉर्मेट में होना चाहिए। और यहाँ पे जो फोटो है दोस्तों, find a place with good light, आपका जो फोटो का जो लाइटिंग अच्छा होना चाहिए और प्लेन बैकग्राउंड होना चाहिए। प्लेन बैकग्राउंड मतलब कोई भी बैकग्राउंड हो लेकिन प्लेन बैकग्राउंड हो। और आपको दोस्तों ये फ़ोटो अपलोड करने के लिए आपको जाना है गूगल प्ले स्टोर पर, वहाँ पर आपको सर्च करना है माई S S C. S S C ने अपना एक ऑफिशियल ऐप लॉन्च किया है, उसी ऐप से दोस्तों आप यहाँ पर फ़ोटो अपलोड कर सकते हैं। और यहाँ पर फ़ोटो अगर आप खींच करके अपलोड करेंगे तो बहुत सारा इशू बताया जाएगा, लेकिन अगर आप एसएससी के ऑफिशियल ऐप से अगर फ़ोटो अपलोड करते हैं तो वहाँ पर किसी प्रकार का इशू नहीं बताया जाएगा, एक बार में आपका फ़ोटो अपलोड हो जाएगा। तो चलिए हम यहाँ पर अपना फ़ोटो अपलोड करके आपको दिखाते हैं। प्ले स्टोर से आपको my S S C app downloading कर लेना है। डाउनलोडिंग करने के बाद आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपके सामने इस तरह का इंटरफेस आएगा। आप अपना यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर डालिएगा, पासवर्ड डालिएगा और ये कैप्चा डाल करके आप लॉगिन पर क्लिक कीजिएगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल एग्जामिनेशन का यहाँ पे दोस्तों आपको कैप्चर करने के लिए बोला जा रहा है फ़ोटो। तो आपको क्या करना है, फ़ोटो कैप्चर करने के लिए आपको एक करने के लिए दोस्तों आपको यहाँ पर कैप्चर पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं कि आपका जो फ़ोटो होगा यहाँ पे, यहाँ पे ये कम लाइट वाला नहीं चलेगा, मास्क वाला नहीं चलेगा, चश्मा वाला नहीं चलेगा, सिंपल आपका इस तरह का फ़ोटो रहने वाला है। और नीचे में हम लोग यहाँ पे क्लिक करेंगे कैमरा पे।
उसके बाद टर्म एंड कंडीशन को अलाउ कर देंगे। उसके बाद आपको कैमरा से है ना थोड़ा सा दूर रहना है और दोनों हाथ से अच्छे से क्लिक करना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर फोटो अप्रूव हो चुका है। उसके बाद यहाँ पर सक्सेसफुल भी हो चुका है। हम यहाँ पर फिर आपको दिखा सकते हैं कि आप देख सकते हैं कम यहाँ पर फोटो अच्छे से अपलोड हो चुका है। उसके बाद फिर हम लोगों को है ना सिग्नेचर अपलोड करना है। सिग्नेचर जो हम लोगों को दस के बी से बीस के बी का अपलोड करना है और सिग्नेचर अपलोड करने के बाद हम लोगों को यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। आप देख सकते हैं सिग्नेचर यहाँ पे हमने अपलोड कर दिया है। सिग्नेचर अपलोड करने के बाद हम लोग सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद देख सकते हैं सक्सेसफुल हो गया। उसके बाद जो है ना ये जो है ना रिव्यू का ऑप्शन खुल करके आता है। यहाँ पर आप सारा कुछ चेक करेंगे, कुछ भी गलत होगा तो आपको क्या करना है, ऊपर में है ना एडिट वाला ऑप्शन है, एडिट वाले ऑप्शन पे जा करके आप कोई भी गलत अगर आपको कुछ भी फील हुआ है तो उसको सुधार सकते हैं। अगर कुछ भी गलत फील नहीं हुआ है तो आप सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करके आगे बढ़ सकते हैं। जैसे आप आगे बढ़िएगा तो यहाँ पर I agree पर क्लिक करना है, ये कैप्चा कोड आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं, form form receive successfully, contact verification pending, यहाँ पर वेरिफिकेशन पेंडिंग है, लेकिन आपका चार्ज जो एक सौ रुपया फॉर्म का लगने वाला है वो आपको यहाँ पर पे करना है। S C S T category और गर्ल्स को यहाँ पर चार्ज नहीं लगेगा, लेकिन जिन्हें जिन्हें चार्ज लगने वाला है उनका यहाँ पे पे करना है। आप देख सकते हैं यहाँ पर बहुत सारा माध्यम है पेमेंट करने का, यूपीआई है, नेट बैंकिंग है। तो हम यहाँ पर सिंपली यूपीआई को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेंगे, क्यूआर कोड सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद फिर उसके बाद यहाँ पर हम लोग पेमेंट कर देंगे। जैसे यहाँ पेमेंट होगा आप देख सकते हैं यहाँ पर पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है। आपका मन है अगर पेमेंट का रिसीविंग रख डाउनलोडिंग करके रखने का, तो आप यहाँ पर से पेमेंट का रिसीविंग भी डाउनलोडिंग करके अपने पास रख सकते हैं। आपको बता दें उसके बाद यहाँ पर प्रिंट करके अपने पास रख सकते हैं। उसके बाद फिर हम लोग बैक करेंगे और यहाँ अपने अपने डैशबोर्ड पर जाएंगे। डैशबोर्ड पर जाने के बाद आप देख सकते हैं my application वाले इसमें जाएंगे। यहाँ पर से आप यहाँ पे एप्लीकेशन स्टेटस को है ना प्रिंट कर सकते हैं। जैसे कि आपने पूरा फॉर्म फिल किया तो आपको यहाँ पर सब कुछ देखने के लिए मिलेगा। फॉर्म फिल करने के बाद जो रिसीविंग होता है वो आपके पास आ जाएगा। इसी तरह के इन्फॉर्मेशनल वीडियो के लिए आप हमारे चैनल Sarkari Helping को जरूर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।